लास्ट सेशन में हम लोग समझ रहे थे कि किसी भी अफर्मेटिव Sentence को Negative कैसे बनाया जाता है। आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। तो किसी भी अफर्मेटिव Sentence को Negative बनाने के लिए जो कुछ हमने लास्ट सेशन में सीखा था उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। तो सभी को पिछला सेशन अगर देखना है तो आप यहाँ पर आई बटन पर जाकर उस चीज़ को वहाँ से देख सकते हैं और इसके अलावा video के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, उसमें सारे video यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन में समझते हैं कि यहाँ पर जो भी Negative सेंटेंसेस हमें बनाने होते हैं उसका तरीका क्या रखना होता है हमको। तो Sentence हमारे सामने कुछ ऐसा अगर दिया होता है अफर्मेटिव में, जैसे लिखा है he has been living in the in this town for six year, वह इस जगह लगभग छः साल से रह रहा है इस शहर में। तो यहाँ पर भी हमें देखिए सीधे सीधे तलाशना है हैज़, और हैज़ के बाद हमें not put कर देना है। तो लास्ट सेशन में मैंने बताया था आपको कि हैज़, have और हैड के बाद हम नॉट लगा के किसी भी Sentence को Negative बना सकते हैं। ये तरीका है किसी भी Sentence को Negative बनाने का और यह आसान तरीका है जिससे आप Negative बना सकते हैं। नेक्स्ट Sentence देखते हैं, लिखा है इट मे बी ट्रू, यह सत्य हो सकता है। अब हमें इसमें Negative बनाना है तो सिंपल सा तरीका है कि मे के जस्ट बाद हम not put कर देंगे और ये Sentence Negative में हो जाएगा। तो it may not be true, ये Sentence इस तरह से बनेगा और Negative में Change हो जाएगा। तो I hope कि ये सभी को क्लियर हो रहा है किस तरह से हमें Negative सेंटेंसेस बनाने हैं। द नेक्स्ट वन, अगला Sentence हम देखते हैं, लिखा है, अब सेक्शन में चलते हैं कि अगर हमें पहले से ही कोई Sentence इस तरह से दिया हो जो पहले से ही एक इंटरोगेटिव Sentence है, अफर्मेटिव तो है बट वो इंटरोगेट कर रहा है, मतलब उसमें कोई क्वेश्चन भी पूछा जा रहा है, तो हमें वो किस तरीके से Negative बनाना है वो ये सेक्शन क्लियर करेगा। तो यहाँ पर बहुत आसान तरीका है कि हम कोई भी Sentence हमें जब इंटरोगेटिव में पहले से दिया होता है तो उसमें क्या सेक्शन Change होते हैं। जैसे ये लिखा है आर यू हैप्पी, इसको आप सिंपल में Change करेंगे तो लिखा जाएगा यू आर हैप्पी। तो आप ध्यान से समझना यहाँ पे क्या होगा। होता क्या है कि जहाँ पर सिंपल Sentence होता है, सिंपल Sentence में हम लोग आर के जस्ट बाद नॉट लगाते थे। ध्यान समझिएगा बात को, आर के जस्ट बाद नॉट लगाते थे। अभी के टाइम में ये जो आर लिखा है ये शुरू में पहुंच चुका है, लेकिन नॉट लगाने की जगह आपकी नहीं बदलेगी। ध्यान देना है बात को। इंटरोगेटिव के सेक्शन में ये काम करना है हमको। इंटरोगेटिव पहचानेंगे कैसे? इंटरोगेटिव पहचानने का तरीका ये है कि स्टार्टिंग में ही ये आर लिखा हुआ मिल जाएगा शुरू में। सबसे पहला वर्ड हेल्पिंग वर्ब का ही होगा, is, am, are, was, were, has, have, can, may, ought, इस तरीके के वर्ड जो हैं वहाँ पे स्टार्टिंग में लिखे मिल जाएंगे और वही वर्ड्स हमें स्टार्टिंग में मिलते हैं तो वो इंटरोगेटिव होते हैं और लास्ट में क्वेश्चन मार्क भी लगा हुआ होता है। तो हमें इसमें क्या करना है, इसमें सिंपल सा हमें ये करना है कि हेल्पिंग वर्ब तो शुरू में चला गया है, अब लिख गया है आर यू और उसके बाद हैप्पी, बट हमें जो नॉट लगाना है वो जस्ट इसके बाद में ही लगा देना, यानी जहां हम पहले लगा रहे थे नॉट को वहीं लगाएंगे।
आर ने अपनी जगह बदली है लेकिन नॉट को अपनी जगह नहीं बदलनी है। ये आप लास्ट एपिसोड, इसका जस्ट पहले का एपिसोड देख लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि नॉट हम किस जगह पुट करते थे। आपने अगर वो video नहीं देखा प्लेलिस्ट में आपको उसको मिल जाएगा। चलिए अब समझते हैं कि इसमें हमें नॉट कहाँ पुट करना है, किस तरीके Sentence को Negative बनाना है। तो बड़ा सिंपल सा तरीका है, लिखा है आर यू हैप्पी, तो हम यू के जस्ट बाद में नॉट लगा देंगे। Are you not happy, question mark लगा रहने देंगे क्योंकि Sentence पहले से ही Negative बन रहा है, वो इंट्रोगेटिव है, तो हम इंट्रोगेटिव में कोई भी चेंजेस नहीं करते हैं, हमें केवल चेंजेस करना है उसको Negative बनाने के लिए। द नेक्स्ट वन Sentence कह रहा है कि हैव यू अ काउ, क्या तुम्हारे पास एक गाय है, इस तरह से। तो क्या प्रश्न पूछा जा रहा है कि क्या तुम्हारे पास है, तो सिंपल सा तरीका है कि हैव और यू, यू सब्जेक्ट है, हैव हेल्पिंग वर्ब है, यू के जस्ट बाद हमें नॉट लगा देना है। लेकिन यहाँ पर तरीका इस तरीके से भी यूज़ कर, कर, कर सकते हैं कि हैवंट यू अ काउ। ध्यान देना है, देखिए ये तरीका जो है ये हैव के साथ नॉट को सबमिशन करने के तौर पे हम यूज़ करते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हैं तो इस तरीके Sentence जो पहले यूज़ करते थे वैसे ही कर सकते हैं, have you not a cow. तो इस तरह से Sentence को भी हम कह सकते हैं, यानी पहले वाला पैटर्न वाला तरीका भी हम यूज़ करते हैं। द नेक्स्ट वन Sentence देखते हैं। नेक्स्ट लिखा जा रहा है कि इज़ ही कमिंग टू नाइट, तो इज़ ही और उसके बाद कमिंग टू नाइट लिखा रहा था। इज़ के बाद में हम यहाँ पे जस्ट नॉट लगाते थे पहले, लेकिन अभी इज़ स्टार्टिंग में है, ये एक इंटरोगेटिव Sentence बन रहा है, तो इसलिए हम ही के जस्ट बाद नॉट लगाएंगे और Sentence हो जाएगा is he not coming tonight. इस तरह से हमें Sentence बनाना है। नेक्स्ट Sentence देखते हैं, लिखा है वॉज द थीफ कॉट, क्या चोर पकड़ा गया, पकड़ा गया। तो यहाँ पे भी हम सिंपल Sentence बना सकते हैं was the thief not caught. इस तरह से भी हम लिख सकते हैं कि वॉजंट द थीफ कॉट, यानी एक तरीका आप समझिए कि यहाँ पर सम-, हमें अगर नॉट को हेल्पिंग वर्ब के साथ सबमिशन करना है तो हम उसको हेल्पिंग वर्ब के साथ लिखते हैं और आरंट बन जाएगा। जैसे सपोज करिए कि पहला Sentence लिखा है आर यू नॉट हैप्पी, तो आप चाहें इस नॉट को आर के साथ लिख सकते हैं, लिखा जाएगा आरंट, कुछ इस तरह से दिखाई देगा ये aren't you not are you aren't you happy, तो इस तरह से haven't you cow you a cow, इस तरह से बात कह सकते हैं, और have you not a cow, इस तरह से भी बात को हम कह सकते हैं। तो हमें यहाँ चेंजेस करने के लिए दो तरीके मिलते हैं और दोनों में से हम कोई भी तरीका प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट Sentence ऐसे देखते हैं, लिखा है have you seen the Taj, तो इसको भी हम लिख सकते हैं हैवंट, हैवंट हैव के साथ में नॉट लगा दिया और फिर उसके बाद यू सीन द ताज, इस तरह Sentence कह सकते हैं। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि Sentence में स्पेलिंग जो है वो थोड़ी सी चेंज होती है, हैव के साथ में एन लगाएंगे और अपोस्ट्रोफी का साइन लगा के टी लगाएंगे, ओ गायब हो जाएगा, तो हैवंट इस तरह से लिखा जाएगा।
इसी तरह से कैन नॉट जब हम लिखते हैं तो कैन नॉट में सी ए एन पहले से है और नॉट वहाँ पे एक अपोस्ट्रोफी का साइन लगा के टी लगा देंगे। तो उसमें लास्ट वर्ड पहले से एन है, इसलिए यहाँ पे एन अलग से नहीं लगाएंगे, ध्यान रखना डबल एन नहीं करना है। तो कांट लिख सकते हैं हम, तो कांट यू स्पीक English, इस तरह से Sentence को Negative Change कर देंगे। यहाँ पर भी सेम वही आपके पास तरीका है कि पहले पैटर्न वाला तरीका कि अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं can you not speak English, can और यू के बाद नॉट स्पीक English, तो ये तरीका भी हमारे पास होता है। द नेक्स्ट वन Sentence देखते हैं, लिखा है कि will you help, will he help you, तो यहाँ पे will he not help you Sentence हम इस तरह से बना सकते हैं। सेम थिंग कि विलेंट विल के साथ भी नॉट लगा सकते हैं और फिर ही हेल्प यू इस तरह से भी लिखा जा सकता है। तो ये तरीका था किसी भी Sentence को यहाँ पर Negative में Change करने का अगर वो पहले से इंटरोगेटिव में दिया हुआ है। तो आई होप कि इस आज के सेशन में भी आपको ये चीज़ अच्छे से क्लियर हुई होगी कि हमें किसी भी अगर फ्यूचर पहले से इंटरोगेटिव Sentence को Negative बनाना है तो उसके लिए क्या तरीका यूज़ करेंगे। चलिए नेक्स्ट ई लर्निंग सेशन में फिर एक नए टॉपिक और नए ऐसे ही लेक्चर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए stay happy, stay safe and keep watching ASHUTOSH SIR channel.